हेलो फ्रेंड्स, DENIL CLASSES में आपका स्वागत है। दोस्तों, राजस्थान हाई कोर्ट एलडीसी CUT OFF के बारे में आज हम बात करने वाले हैं। आपकी CUT OFF लगभग कितनी जा सकती है? अभी क्या कुछ चैनल वाले CUT OFF बता रहे हैं जो CUT OFF बहुत ज़्यादा बता रहे हैं, कोई औचित्य नहीं है उस CUT OFF का। CUT OFF मैं आपको बताऊंगा कितनी जा सकती है। पेपर की बात करें, पेपर के लेवल की बात करें, पेपर भी मैं आपको पूरा कंप्लीट करवाऊंगा, अच्छे से सोल्व करवाऊंगा। पेपर की मैं आपको बता दूं, देखो मैं इस पेपर की नहीं बता रहा, आप रीट देख लो, पटवारी देख लो, ऐसा ही देख लो, जो मैंने जिस लेवल के प्रश्न करवाए हैं उसी लेवल के प्रश्न आए हैं। मेरे बार काफ़ी कमेंट भी आए थे, सर ये क्लास तो इतना लेवल करवा रहे हैं, वो क्लास तो इतना लेवल करवा रहे हैं, आप लेवल कम करवा रहे हो, कौन से प्रश्न आएंगे? देखो हम मैंने हमेशा वही क्वेश्चन लिए जो इंपॉर्टेंट रहते हैं। एग्जाम में भी वही प्रश्न आते हैं जो अच्छे प्रश्न होते हैं, एग्जाम में आने लायक होते हैं। तो मैंने हमेशा लेवल वही रखा है जो आपके एग्जाम में आए, आपके काम आए। काफ़ी स्टूडेंट ऐसे हैं जिनके मैसेज आए, सर thank you, आपने जो करवाया, आपसे पढ़ के गए, पेपर हमारा अच्छा हुआ। क्योंकि मैंने हमेशा लेवल वही रखा, फालतू की चीज़ें कभी किसी को नहीं पढ़ाई है। जो काम की चीज़ें, अच्छी अच्छी चीज़ें हैं, वो ही सबको पढ़ाई हैं। CUT OFF के बारे में बात करें, CUT OFF कितनी जा सकती है, तो दोस्तों मैं CUT OFF के बारे में आपको बता दूं, जैसे मैं आपके जनरल की बात करूं, देखने में आ रहा है कि कुछ लोग बता रहे हैं 240 से 250 इतने तक CUT OFF जाएगी। देखो यहाँ पर इतनी CUT OFF नहीं जाने वाली है आपकी। जो मैं आपको CUT OFF बता दूं, जनरल की CUT OFF बता दूं, 220 से 25 के आसपास आपके CUT OFF रहने वाली है। जनरल की CUT OFF 220-25 के आसपास रहने वाली है, इससे ज़्यादा CUT OFF आपके नहीं जाएगी। कारण ये है नहीं जाने का कि ये जो पेपर का लेवल था, जो 80% पेपर का लेवल इजी था, कुछ प्रश्न ऐसे भी थे जो सबके ही गलत हो गए हैं, कुछ प्रश्न ऐसे भी रहे हैं, ऐसा कोई स्टूडेंट नहीं रहा है जो पूरे में पूरे नंबर लेकर आ जाएगा, कहीं ना कहीं गलती होती ही है। तो जो एवरेज देखा जाएगा 220-25 के आसपास ही CUT OFF जाएगी, तो फालतू की टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। और जो चैनल वाले आपको बता रहे हैं 250 260 CUT OFF जाएगी, वो बाद में आके अपने आप चेंज हो जाएंगे, आपको टेंशन की बात नहीं है। 220-25 नंबर आ रहे हैं, आपके टाइपिंग के लिए कॉल आएगा, टाइपिंग में अच्छे नंबर लाओगे, सिलेक्ट हो जाओगे। हम बात कर रहे हैं जनरल के CUT OFF के बारे में, आपकी इतनी CUT OFF जा सकती है। ओबीसी की बात करें, ओबीसी की मान लो आप इसके आसपास CUT OFF रह सकती है, 215 के आसपास CUT OFF रह सकती है, 215 के आसपास आपकी ओबीसी की CUT OFF रह सकती है, इसके आसपास जा सकती है। अब वो 215 भी हो सकती है, 212 भी हो सकती है, 218 भी हो सकती है, लेकिन इसके आसपास ही आपकी CUT OFF रहेगी। जो आपको बता रहे हैं 230 जा सकती है, 40 जा सकती है, इतनी CUT OFF यहाँ नहीं जाने वाली है। देखो मैं आपके स्टूडेंट का भी रेशियो बताऊँ तो जो रुझान आ रहा है अभी स्टूडेंट का इतना ही आ रहा है, 55% 60% स्टूडेंट ही एग्जाम दे पाए हैं, इतनों ने एग्जाम दिया, ज़्यादा ने एग्जाम नहीं दिया है, तो ज़्यादा भीड़ यहाँ पर नहीं आई है। और मैं आपको बता रहा हूँ वो चीज़ें आप गौर करना, आपको कोई कुछ भी बोले आपको टाइपिंग करनी है, आप ओबीसी में है 225, 230, 220 नंबर बन रहे, टाइपिंग करो, अच्छे से टाइपिंग करो, टाइपिंग पे ध्यान दो, टाइपिंग आपको करनी ही करनी है। एस सी एस टी के बारे में बात करें तो आप मान के चलो आपके 205, 210 इसके आसपास नंबर बन रहे हैं, आप टाइपिंग कर सकते हो, आपको टाइपिंग करनी चाहिए। देखो यहाँ पे जो खेल बनता है वो पूरा खेल पेपर का नहीं बनता है, यहाँ टाइपिंग का खेल बनता है। हिंदी की टाइपिंग, इंग्लिश की टाइम टाइपिंग, वहाँ का आपके सारा सब कुछ गेम बनता है, वहाँ उसके बाद में कट ऑफ डिसाइड होती है। तो टेंशन की बात नहीं है अगर आपके इतने नंबर बन रहे हैं, कोई बोल रहा है ढाई सौ जाएगी, दो सौ साठ जाएगी, इतने नंबर तो बन ही नहीं रहे, टेंशन की बात नहीं है, इतनी कट ऑफ नहीं जाने वाली है। यहाँ टाइपिंग होना है, उसके बाद में फाइनल रिजल्ट आता है। क्योंकि होता क्या है, कुछ स्टूडेंट ऐसे भी होते हैं जो 240 नंबर तक तो ले आते हैं, 50 नंबर तक तो ले आते हैं, लेकिन वो टाइपिंग उनको नहीं आती है, अदर एग्जाम्स की वो तैयारी कर रहे होते हैं, टाइपिंग में वो फेल हो जाते हैं। तो लगभग जो आपके कट ऑफ जो मैंने बताई है वो कट ऑफ रहने वाली है 205, 210 के आसपास एस सी एस टी की कट ऑफ रहने वाली है। ओबीसी की बात करेंगे तो आप 215 के आसपास देख सकते हैं और जनरल की बात करें 220-25 के आसपास आप कट ऑफ देख सकते हैं, इसके आसपास ही कट ऑफ रहने वाली है। संभावित जो मैं आपको बता रहा हूं आपको उस पर ध्यान देना है, इतनी ही रहने वाली है। आपके जो पेपर है उसका कंप्लीट सॉल्यूशन भी मैं आपको करवाऊंगा, कंप्लीट सॉल्यूशन भी मैं आपको बता के चलूँगा। बाकी टेंशन वाली कोई बात नहीं है। पेपर का लेवल आपको पता है, मैं इस एग्जाम की क्या रीट देख लो, पटवारी देख लो, ग्राम सेवक देख लो, जो मैंने क्वेश्चंस का लेवल करवाया है, मैंने इतना सब कुछ आपको पढ़ा दिया। इंडियन ज्योग्राफी मैंने करवाई थी, एक मैराथन क्लास करवाई थी, आपको पता है इंडियन ज्योग्राफी के जो जो क्वेश्चन आए थे सारे वहां से बन गए थे। जीके की बात करें तो जीके के तो लगभग जो प्रश्न बने थे वो सारे वहीं से बने थे। हिंदी की बात करें, इंग्लिश की बात करें, वहीं से सारे प्रश्न बने थे। तो टेंशन वाली बात नहीं है, आपके इतने नंबर बन रहे हैं, आपके सिलेक्शन के पूरे पूरे चांसेस हैं। आपको टाइपिंग करनी है, टाइपिंग में दी बेस्ट देना है, ये सोच के चलना है टाइपिंग में भी पूरे में पूरे नंबर लाने हैं, 90% तक तो लाने ही लाने हैं, ये सोच आपको रखनी है। लोग आपको गुमराह कर सकते हैं, यार ये तो ढाई सौ नंबर नहीं है, नंबर कम पड़ रहे हैं, ज़्यादा पड़ रहे हैं। मैंने जो बताया वो नंबर बन रहे हैं, आप तैयारी करो, टाइपिंग की आप तैयारी करो, कट ऑफ ज़्यादा नहीं जाने वाली है। ध्यान रखना, हिंदी इंग्लिश जीके इस बार ही आया है, पहले हिंदी इंग्लिश था, जीके इसी बार इंक्लूड हुआ है, तो उसका भी कट ऑफ पे फर्क पड़ने वाला है। पिछली बार 200 में से कट ऑफ थी एक सौ सत्तावन कट ऑफ गई थी, ओबीसी की बात करूं उसके आसपास कट ऑफ गई थी, तो आप मान के देख लो 80% कट ऑफ मान के देख सकते हो आप। इस बार बात करेंगे तो 70% के आसपास कट ऑफ मान सकते हो, क्योंकि जीके भी इस बार इंक्लूड किया गया है। तो 70% की आप बात करो, 300 नंबर का पेपर है, 70% 210 निकल जाएंगे आपके, तो इसी के आसपास आपकी ओबीसी की कट ऑफ रहने वाली है। जनरल की कट ऑफ मैंने आपको बताई वो रहने वाली है। टेंशन की कोई बात नहीं है, टाइपिंग दी बेस्ट देना है, ढंग से आपको टाइपिंग करनी है, वहां आपको 100% देना है।
क्योंकि जो टाइपिंग में पूरे नंबर लेके आ जाएगा, नब्बे पचानवे नंबर लेकर आ जाएगा, वो सिलेक्शन ले जाएगा। फालतू की अफवाहों में नहीं आना कि ढाई सौ नंबर नहीं आए, तैयारी नहीं करनी, ये नहीं करना, वो नहीं करना, इन चीज़ों में नहीं आना है। आपको तैयारी करनी है, दी बेस्ट देना है। कोई भी इंफॉर्मेशन मैं आपको पता है Denil Classes के टेलीग्राम चैनल पर भी देता हूँ, वहाँ से आप टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन करें। और बाकी इसके बारे में आपको कंप्लीट पेपर सॉल्यूशन पूरा सारा सब कुछ मैं करा के चलूँगा, वहाँ से आप आंसर मिलान भी कर सकते हैं। तो वो सॉल्यूशन मैं आपको कल करवाऊंगा। अभी आपके लिए आप ज़्यादातर मेरे पास कमेंट आ रहे हैं, मैसेज आ रहे हैं, स्टूडेंट टेंशन में आ रहे हैं, तो आपके लिए वीडियो बनाया गया है। टेंशन फ्री रहो, मस्त रहो, इतने नंबर बन रहे हैं, टाइपिंग आपको करनी ही करनी है। वीडियो को जितना उसके शेयर करें, लाइक करें। Denil Classes यूट्यूब चैनल पर नए हो तो जब आप सब्सक्राइब करो उसके साथ साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना। इससे क्या होगा, कोई भी न्यू अपडेट आएगी वो आपको तुरंत मिल जाएगी। धन्यवाद।